जम्बूद्वीपे भरतखंडे आर्यावर्ते भारतवर्षे। जम्बू टॉक्स देखने वाले हमारे सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। मैं हूं आपके साथ निधीश गोयल, करता हूं आप सभी का यथोचित अभिवादन। काल का प्रवाह है और इस काल के प्रवाह में कोई टिकता नहीं है। आज मैं जो बात आपसे करने वाला हूं, ये बात बहुत लोगों के लिए सबक होने चाहिए कि आप अपने आप को कितना भी बड़ा समझे, लेकिन धर्म से बड़ा मत समझिएगा, संविधान से बड़ा मत समझिएगा और देश से बड़ा तो बिल्कुल मत समझिएगा। आज मैं बात करने वाला हूं आपसे सोनिया गांधी के बारे में, जिस तरीके से उनसे जो पूछताछ हुई है, दो बार ईडी की पूछताछ हुई है और उस के बाद में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा गया, उसके मायने क्या हैं और कौन है ये लोग और किस कदर दयनीय स्थिति में पहुंचे हैं और पहुंचने का कारण क्या है, सबक क्या है, हम लोगों को समझने की कोशिश कीजिएगा। NationalHeraldCase में इससे पहले पवन कुमार बंसल से पूछताछ हुई है, मल्लिकार्जुन खड़गे से पूछताछ हुई है, rahul gandhi से पूछताछ हुई है, 10 दिन में 55 घंटे की पूछताछ हुई है और सोनिया गांधी से भी पूछताछ हुई है। rahul gandhi से जब पूछताछ हुई थी तब भी उसी तरीके का धरना प्रदर्शन किया गया था जो सोनिया गांधी के पूछताछ के समय किया गया था। ये अलग बात है कि उस समय वरिष्ठ नेता जरा कम आए थे, सोनिया गांधी के समय वरिष्ठ नेता ज्यादा आए हैं और वो जी ट्वेंटी थ्री वाले नेता जो असंतुष्ट धड़े में बताए जा रहे थे, जिनको एक तरीके से बाहर कर दिया गया था Congress की रूलिंग पार्टी से, उन लोगों को भी इस बार बुलाया गया, यानी कि जिन्हें आपने दरकिनार कर दिया उनकी आवश्यकता आपको पड़ी, यानी कि जी ट्वेंटी थ्री वाले नेताओं की आवश्यकता उनको, जी ट्वेंटी थ्री वाले नेताओं को Congress की आवश्यकता नहीं है, Congress को यानी कि सोनिया गांधी एंड फैमिली को उनकी आवश्यकता है। वो आते हैं और केवल आते नहीं है बल्कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। और प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहते हैं उससे पहले मैं आपको बताता चलूं थोड़ा सा NationalHeraldCase के बारे में। वैसे आपको काफी जानकारी होगी लेकिन मैं नटशेल में आपको बताता हूं। ईडी जो पूछ रही है वो सिंपल एक प्रश्न है कि 90 करोड़ रुपए आपने एजीएल को क्यों दिए? दिए तो किस मोड में दिए, कैश से दिए या चेक से दिए? और दिए उसके बाद में उनका कर्जा क्यों माफ कर दिया? 50 लाख रुपए में ये आपने यंग इंडियन को ट्रांसफर क्यों कर दी? और 36-37% के आप जो हैं वो शेयर होल्डर कैसे बन गए? बाकी शेयर होल्डर ऑस्कर फर्नांडिस और मोतीलाल वोरा थे। मोतीलाल वोरा जो उस समय ट्रेजरर थे, तो और चूंकि वो दोनों आज इस दुनिया में नहीं है तो उनके शेयर भी डेफिनेटली सोनिया गांधी और rahul gandhi के पास ही आ जाने चाहिए, ऐसा हो गया होगा। इतना सा प्रश्न है और जवाब जो मिल रहा है वो चाहे वो पवन कुमार बंसल हो या मल्लिकार्जुन खड़गे हो या rahul gandhi हो या सोनिया गांधी हो, जवाब ये मिल रहा है साहब मोतीलाल वोरा ट्रेजरर थे, जो करते थे फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन वो किया करते थे, हमें तो कुछ पता नहीं है। अब मोतीलाल वोरा से प्रश्न पूछने के लिए ईडी स्वर्ग में या नरक में ऐसा कहीं तो जाएगी नहीं, ऊपर तो जाने वाली नहीं है, तो फिर कैसा पता लगेगा? यानी कि मोतीलाल वोरा जो तिरानवे चौरानवे साल की आयु में ये धरती छोड़ करके गए हैं, जिनकी कमर झुकते झुकते झुक ही गई थी sonia gandhi और rahul gandhi के सामने, वो मोतीलाल वोरा एक काम ऐसा करते हैं कि मेहनत स्वयं करते हैं और 2000 करोड़ की कंपनी का मालिकाना हक sonia gandhi और rahul gandhi को दे देते हैं और उन्हें पता भी नहीं चलता। सोच के चलिए कि आप किसी के लिए ऐसी मेहनत करेंगे और उसके बाद में 2000 करोड़ कंपनी का मालिक किसी और को बना देंगे और वो कहेगा अरे सर 2000 करोड़ का मालिक मैं कैसे बना, मुझे तो पता ही नहीं है, ये काम तो मोतीलाल वोरा किया करते थे। उनके मरने के बाद में उनका ऐसा अपमान, हालांकि मोतीलाल वोरा के बेटे ने इन सारी बातों को खंडित किया है, लेकिन अब बात आगे की करते हैं। वो बात यह है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा गया, कौन बैठा था? ashok gehlot, जिनकी प्रतिबद्धता जग जाहिर है, लेकिन साथ में बैठे थे ghulam nabi azad, और ghulam nabi azad ने जिस एक शब्द का प्रयोग किया वो शब्द है बेचारी। आप सोच के चले, इंदिरा की बहू अपने आप को कहने वाली, यानी कि सशक्त मानने वाली, जिसको जिनके बारे में कहते हैं कि अटल बिहारी वाजपेयी जी ने इंदिरा गांधी को दुर्गा कहा था, उस दुर्गा की बहू का किरदार निभाने वाली sonia gandhi के लिए 8 वर्ष पहले क्या कोई अपनी पार्टी में या कहीं पर भी उन्हें एक सशक्त महिला की जगह बेचारी इस शब्द से संबोधित किया जा सकता था? ghulam nabi azad डेफिनेटली ये बात को भूल नहीं सकते जो उनके साथ में हुआ है और जो उन्होंने कहा है उसमें संवेदना सहानुभूति से ज्यादा तलखी भरा अंदाज था जिसे हर कोई समझ रहा था। एक बेचारी महिला जिसकी आयु अधिक हो चुकी है, जो बीमार है, स्वास्थ्य सही नहीं है, उसे आप क्यों परेशान कर रहे हैं? अरे सर, सर मैंने इसलिए कहा क्योंकि इंदिरा गांधी के बारे में कहा जाता है कि उनके डिपार्टमेंट में, उनके विभाग में उन्हें मैडम की जगह सर से संबोधित किया जाता था। शायद sonia gandhi के साथ में भी यही होगा। तो जब आपने गलत काम किया था तब आपको सोचना था कि किसी भी आयु में या किसी भी स्वास्थ्य की कंडीशन में आपके साथ पूछताछ हो सकती है, लेकिन आपके मन में यह था कि सरकार रहे ना रहे, सरकार तो आती जाती रहती है, आनी जानी है, अभी चली गई है फिर आ जाएंगे, लेकिन सरकार रहे ना रहे, लेकिन सरकार तो हम खुद हैं, सत्ताधीश तो हम खुद हैं, मठाधीश तो हम खुद हैं। ऐसा विचार उनके मन में था, जिस विचार की परिकल्पना को दर्शाया गया था कश्मीर फाइल्स में, जब यह कहा गया कि सरकार किसी की हो लेकिन System तो हमारा है। अब जो ये System बदल रहा है तो आपके साथ में जो संवैधानिक व्यवहार हो रहा है वो आपके लिए अपमान का सूचक बन गया है। वो संविधान का संविधान का व्यवहार आपके लिए आपकी सत्ता को चुनौती बन गया है और ये चीज आपको लगातार परेशान कर रही है। ये वही लोग हैं। एक्चुअली मैं आपको ये भी बताता चलूं जो आ, कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट अपील की गई उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि सुप्रीम कोर्ट इस पर जल्दी फैसला दे दे। अब सोचिएगा इस अपील के मायने क्या है, यानी कि रस्सी जल गई लेकिन अभी बल गया नहीं है। ED पूछताछ कर रही है, पूछताछ करेगी, उसके बाद में रिपोर्ट होगा, रिपोर्ट आएगी, रिपोर्ट आएगी, फिर चार्जशीट बनेगी, चार्जशीट बनेगी, फिर चार्जेस तय होंगे, उसके बाद निचली अदालत में केस जाएगा, जहां से जो आ, जो आ, फैसला आएगा उससे एक पक्ष या दूसरा पक्ष जो है जो भी बाधित होगा, जो परेशान होगा, जो हारेगा, वो हाई कोर्ट में जाएगा, फिर वो सुप्रीम कोर्ट में जाएगा और उसके बाद में कोई निर्णय आएगा। लेकिन अभी तक ये सारी की सारी चीजें नहीं हुई और आप कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट निर्णय दे दे, यानी कि अभी भी आप अपने एंटाइटलमेंट से इधर-उधर हटना नहीं चाहते हैं। आप ये मान के चल रहे हैं कि मैं इटरानी हूं, इटली की रानी हूं और इटली की रानी को आप देश की महारानी लगातार मानते चलें, ये आपकी सोच है। जबकि इनको नहीं पता है। ये इसलिए इनकी सोच थी क्योंकि पीएमएलए की बात जो कही गई है कि मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट की बात जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है और जिसके बारे में बयान आया कि भाई सुप्रीम कोर्ट ने उसके आ, उनके लिए जो कहा है पीएमएलए के लिए जो अधिकार को उनको एक संवैधानिक ठहराया है, सही ठहराया है, ये भी गलत कहा है। क्या ये कोर्ट एक तरीके से कोर्ट का अपमान नहीं है? किसी तरीके से इसे अपमान नहीं माना चाहिए, अब नहीं माना जाना चाहिए। और ये एक्चुअली पीएमएलए की जो बात हुई थी ये इन्हीं की सरकार में हुई थी, Congress की सरकार में हुई थी, 2012 में हुई थी। लेकिन उन्हें इस बात की खबर नहीं थी कि यही इनके लिए फांसी का फंदा बन जाएगा, इनके लिए गले की हड्डी बन जाएगा। अब एक दूसरी बात करता चलता हूं आपसे कि कानून का पालन की बात मैंने जो की है, ये वही लोग हैं जो आपातकाल में जिन्होंने लाखों लोगों को जेल में ठूंस दिया था और आ, किस तरीके से जीने का अधिकार छीन लिया गया था। इंदिरा गांधी ने आपातकाल के अलावा एक बात, एक काम और किया था। 1971 या फिर शायद 1973 का ये आ, सन था जब प्रिवी पर्स नाम की एक चीज हुआ करती थी, जो जितने हमारे आ, राजा महाराजा लोग हुए थे, जिनके हाथ से रियासतें जो हैं वो ले ली गई थी जब देश का गठन हुआ और सरदार वल्लभ भाई पटेल ने ये काम किया, उन प्रीवी पर्स उन्हें दिया गया था, यानी कि एक काफी पैसा उन्हें दिया जाता था सरकार की तरफ से, और ये एंटाइटलमेंट रोक दिया था इंदिरा गांधी की सरकार ने शायद 1971 या 1973 में। केवल एक रानी थी जिनकी मृत्यु पर्यंत तक ये उन्हें दिया गया था, उसके बारे में भी काफी लीगल बैटल चली थी। उसी तरीके के प्रीवी पर्स को sonia gandhi अब चाह रही हैं क्योंकि उनके परिवार ने बलिदान दिए हैं, कुर्बानियां दी हैं। अब कुर्बानियां कैसी दी हैं इसके बारे में अलग से किसी वीडियो में चर्चा हो सकती है, लेकिन वैसी कुर्बानियां या उससे कहीं बड़ी कुर्बानियां देश के सैकड़ों लाखों लोगों ने, परिवारों ने इस देश की आजादी के लिए दी है, लेकिन उन्होंने मांगा नहीं क्योंकि उन्होंने ये देश के लिए किया था, उन्हें मिला भी नहीं। लेकिन आप बार-बार कहते हैं कि हमने कुर्बानी दी है, हमने बलिदान दिया है, इसलिए हमारे लिए 10 जनपद को रहने दिया जाए, सरकार के हकदार और भागीदार तो हम ही रहेंगे, हमारे अलावा दूसरा कौन हो सकता है। ये बात है जो ये सिद्ध करती है कि आपके सरकार जाने के बावजूद भी रस्सी जल गई है, लेकिन ऐंठन जो है वो किसी भी तरीके से अब तक जा नहीं रही है। यानी कि संवैधानिक अधिकार को इवन देश का अधिकांश मीडिया भी आज भी इन्हें जो है उस एंटाइटलमेंट का अधिकारी मानता है। वो आज भी ये मानता है कि आ, ये एक, एक ऐसे परिवार है जिस परिवार को छूना भी करंट लगने जैसी घटना हो सकता है, इसलिए आप उसे छूइए मत। और Narendra Modi सरकार ने जिस तरीके से इसको छू लिया है, विपक्ष को बता दिया है या फिर देश के हर व्यक्ति को बता दिया है, इनके साथ में हो सकता है तो आपके साथ में भी हो सकता है। और आज के इस कार्यक्रम में मैं इसलिए मैंने यह मुद्दा छुआ क्योंकि काल के प्रवाह में कोई नहीं बच सकता, इसलिए हर किसी को यह समझना चाहिए, चाहे वो राजनीतिक व्यक्ति हो या गैर राजनीतिक हो, देश के किसी भी भूभाग में क्यों ना रह रहा हो, आप देश से ऊपर नहीं है, संविधान से ऊपर नहीं है, धर्म से ऊपर नहीं है। सभी का समय कभी ना कभी आता है, किसी का आज आता है, किसी का कल आता है, किसी का परसों आता है, लेकिन समय आता है। ये काल का प्रवाह है, किसी को छोड़ेगा नहीं। आज के कार्यक्रम में इतना ही। आपको लगता है देश और धर्म के लिए हम कोई अच्छा काम कर रहे हैं तो धर्मांश और पत्रम पुष्पम के माध्यम से हमें आर्थिक सहयोग अवश्य प्रदान कीजिएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।